दोस्तों, हर कोई चाहता है कि हम बाहरी देशों में जाकर पढ़ें, पर दोस्तों आप ये जानते हैं कि बाहरी स्कूलों की लाइफ कैसी होती है? तो आइए बताते हैं एक ऐसे ही देश के स्कूल के बारे में जहां भारतीय लोगों के बच्चे बिल्कुल भी जाना पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि वहां के बच्चों से कुछ ऐसा करवाया जाता है जो भारतीय बच्चे तो सुन के भी दूर भागते हैं। तो आइए बताते हैं उस अजीबोगरीब स्कूल के बारे में। आज हम बात करेंगे जापान के स्कूल के बारे में। जापानीज स्कूलों में कोई भी वर्कर जॉब नहीं करता, बच्चों और टीचर को ही क्लास की सफाई करनी होती है। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि कोई भी यहाँ कूड़ा नहीं करता, क्योंकि छुट्टी के बाद उन्हें ही क्लास को साफ करना होता है। जापानीज स्कूलों के बच्चे किसी भी हेयर स्टाइल में आ सकते हैं, लेकिन बच्चों के कान के ऊपर बाल होने चाहिए। उनका मानना है कि इससे सुनने और समझने की शक्ति कम हो जाती है। लेकिन लड़कियों को लड़कों के मामले में लड़कों से ज़्यादा छूट दी जाती है। वह किसी भी हेयर स्टाइल में आ सकती हैं, लेकिन वह अपने पैरों के बाल नहीं हटा सकती और ना ही मेकअप कर सकती हैं, क्योंकि वहाँ का मानना है कि लड़कियों को अप-, अपनी सुंदरता से ज़्यादा पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए। अगर कोई लड़का बदमाशी करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसे सात दिन तक लड़कियों के साथ बिठाया जाता है ताकि वह शर्मिंदा हो सके। जापानीज लड़कों का लड़कियों को प्रपोज करने का तरीका भी बिल्कुल अलग होता है। अगर किसी लड़के को किसी लड़की से प्यार हो जाता है तो वह लड़की को एक खाली पेपर देता है। अगर लड़की उसे खोलते समय हंसती है तो समझो लड़की पट गई, अगर नहीं तो वह टीचर से भी नहीं बोल सकती, क्योंकि पेपर में कुछ लिखा ही नहीं होता। जापानीज स्कूलों की दीवार पर भी आप कुछ नहीं लिख सकते। अगर ऐसा करता हुआ कोई लड़का पकड़ा जाता है तो उसे गंजा करा दिया जाता है या फिर स्कूल से ही बाहर निकाल दिया जाता है। यहाँ के बच्चों को यहाँ के बच्चों को खुद को दूसरों से बचाने के लिए लड़ना सिखाया जाता है। अगर कोई टीचर क्लास में एंटर करता है तो उन्हें खड़े होकर सिर झुकाकर टीचर को रिस्पेक्ट देना होता है। जापान के स्टूडेंट को केवल पाँच वीक की छुट्टी दी जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको जापान में जाकर पढ़ाई करने का मौका मिले तो क्या आप वहां पे जाकर पढ़ाई करना पसंद करेंगे? हमें यस और नो करके ज़रूर बताएं और इसी तरह की रोमांचक और रहस्यमय जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।